Hello my lovely baker, welcome back to my channel. तो आज फिर से आप लोगों के साथ और एक नए केक की डिज़ाइन शेयर करने वाली हूँ। मतलब आज Chocolate Cake Design आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही खूबसूरत सा वाला एक Cake Design आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बहुत ही ईजी सा Cake Design है। तो चलिए पूरे वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक कंटिन्यू देखते रहे। और चैनल पर नया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और पास का बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचे आप लोगों के पास। तो इधर मैंने एक वन पाउंड के केक बनाने के लिए एक वन पाउंड के चॉकलेट स्पॉन्ज बना लिया हूँ और इधर मैंने स्पॉन्ज प्रीमिक्स से बनाया हूँ। तो ये दुकान वाला प्रीमिक्स है, तो एक कप प्रीमिक्स मैंने लिया हूँ मेजरमेंट कप से और उसके साथ मैंने one tablespoon oil add किया। फिर पानी दे के अच्छी तरह से एक स्मूथ सा बैटर बना लिया और उसको मैंने केक टिन में ट्रांसफ़र कर लिया और गैस पे लो फ्लेम पे लगभग थर्टी से फोर्टी फाइव मिनट तक लो फ्लेम पे बेक कर लिया। और बेक करने के बाद उसको ठंडा करके अच्छी तरह से फिर उसको मैंने थ्री लेयर में काट लिया। फिर मैंने थ्री लेयर में कटने के बाद मैंने डायरेक्ट टर्न टेबल के ऊपर केक बोर्ड दे के थोड़ा चॉकलेट क्रीम केक बोर्ड के ऊपर दे के पहले स्पॉन्ज की एक लेयर रखा हूँ। फिर उसको अच्छी तरह से मैंने सोक कर लूँगी। और सोक करने के लिए मैंने कोई भी मतलब शुगर सिरप यूज़ नहीं कर रही हूँ, बस नॉर्मल पानी से ही सोक कर रही हूँ। तो मैंने बस पानी से ही सोक करती हूँ अभी केक का स्पॉन्ज। तो सोक मैंने कर लिया। फिर मैंने इधर क्रीम दिया हूँ, चॉकलेट वाला क्रीम। तो अगर आप लोग चाहो तो इधर चॉक क्रीम के साथ चॉकलेट गनाश नहीं भी ऐड कर सकते हो, बस नॉर्मल वाइट वाला क्रीम भी दे सकते हो, वनीला वाला। फिर उसके ऊपर चॉकलेट गनाश दे के फिर स्प्रेड कर सकते हो। दोनों में टेस्ट बहुत ही सेम लगता है, मतलब टेस्ट में कुछ फ़र्क नहीं लगेगा, Chocolate Cake की ज़रा तरह ही लगेगा। तो बस वो स्टेप फॉलो करने के बाद मैंने क्रीम दिया, क्रीम दे के इसको स्प्रेड किया। फिर मैंने अच्छा वाला टेस्ट के लिए चॉकलेट गनाश मैंने एक चम्मच जैसा ऐड किया हूँ। फिर उसको मैंने स्प्रेड कर दिया क्रीम के साथ। फिर मैंने सेकंड लेयर को बिठाया और सेकंड लेयर बिठाने के बाद मैंने सेम स्टेप फॉलो किया हूँ। बस उसको अच्छी तरह से सोक कर लिया नॉर्मल पानी से। और सोक करने के बाद इधर मैंने चॉकलेट वाला क्रीम दिया हूँ और उसको स्प्रेड कर लिया। फिर इसमें भी मैं सेम स्टेप फॉलो करूँगी। टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने एक चम्मच जैसा चॉकलेट गनाश ऐड किया हूँ और उसको मैंने अच्छी तरह से स्प्रेड कर लूँगी। और स्प्रेड करने के बाद मैंने थर्ड लेयर बिठा दूँगी। और थर्ड लेयर मैं हमेशा वही वाला लेयर रखती हूँ जो स्पॉन्ज बेक करने के टाइम केक टिन का सबसे नीचे वाला लेयर में रहता है। क्यों ना इसमें बटर पेपर लगा हुआ रहता है तो इसलिए क्रम्स बहुत कम रहता है, तो इसमें फिनिशिंग भी बहुत अच्छा खासा आ जाता है बहुत ही कम टाइम पे। तो इसलिए मैं हमेशा इसी वाला लेयर को केक की सबसे टॉप में रखती हूँ। तो रखने के बाद मैंने सेम स्टेप फॉलो किया, बस नॉर्मल पानी से सोक किया हूँ। फिर क्रीम दे के, चॉकलेट वाला क्रीम दे के अच्छी तरह से स्प्रेड कर लूँगी। और ऊपर वाला पोर्शन स्प्रेड करने के बाद मैंने साइड को अच्छी तरह से कवर कर लूँगी उसी क्रीम के साथ। और इधर मैंने चॉकलेट वाला क्रीम बनाया हूँ, बस क्रीम के साथ चॉकलेट गनाश ऐड किया हूँ। जितना हो सके आपको जितना मतलब मीठा चाहिए, चॉकलेट की कंसिस्टेंसी चाहिए, उतना आपको चॉकलेट गनाश ऐड करना है। फिर अच्छी तरह से मिक्स कर लिया, फिर उसको मैंने यूज़ किया हूँ। तो बस थोड़ा बहुत क्रीम दे के साइड को भी कवर कर लिया और ऊपर को भी स्प्रेड कर लूँगी। फिर मैंने केक बोर्ड को क्लीन कर लूँगी। फिर मैंने केक की जो आइसिंग होता है वही कर लूँगी। और आज चॉकलेट वाला केक है, लेकिन मैंने केक की आइसिंग कर रही हूँ वाइट वाला वनीला वाला क्रीम से।
क्योंकि आज का जो डिज़ाइन है वो इसी मतलब डिज़ाइन के साथ वाइट क्रीम के आइसिंग ही जाएगा, तो इसलिए बस वाइट वाला क्रीम से मैंने केक की आइसिंग कर रही हूँ। तो आइसिंग करने के लिए मैंने सबसे पहले क्रीम को पाइपिंग बैग में भर लिया और पाइपिंग बैग को बस छोटा सा कट किया हूँ और बस केक के ऊपर मैंने क्रीम को अप्लाई करते जाऊँगी। तो अगर पाइपिंग बैग में भर के हम लोग क्रीम को अप्लाई करूँ ना तो बिगिनर्स के भी बहुत ही कम टाइम पर और बहुत ही मतलब प्रॉब्लम नहीं होगा फिनिशिंग लाने में, आइसिंग बहुत परफेक्ट हो जाएगा, क्रीम भी ज़्यादा वेस्ट नहीं होगा। तो इसलिए मैं सजेस्ट करूँगी और मैं भी ये करती हूँ कि पाइपिंग बैग में भर के क्रीम को अप्लाई करती हूँ, तो इसमें क्रीम भी बहुत कम लगता है और अच्छा खासा फिनिशिंग आ जाता है बहुत ही कम टाइम पे, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है। तो इसलिए मैंने पाइपिंग बैग ही यूज़ करती हूँ। तो बस क्रीम को अप्लाई करने के बाद ऊपर को थोड़ा मैंने पैलेट नाइफ के मदद से स्प्रेड कर लिया और साइड को मैंने आ, उसी पैलेट नाइफ की मदद से पहले स्प्रेड कर लूँगी। फिर मैंने एक स्क्रैपर लिया हूँ, प्लेन वाला स्क्रैपर, और स्क्रैपर के मदद से मैंने साइड को पहले प्लेन कर लूँगी और क्लीन कर लूँगी और साइड पोर्शन होने के बाद मैंने ऊपर को बस पैलेट नाइफ के मदद से क्लीन कर लूँगी। और जितने बार आपको पैलेट नाइफ को ऊपर में घुमाना है उतने बार ही आपको पैलेट नाइफ को क्लीन करना है अच्छा खासा, फिर केक के ऊपर स्प्रेड करना है। इसमें फिनिशिंग बहुत अच्छा खासा आता है, नहीं तो फिनिशिंग हमारा सही से नहीं आया जाएगा। तो बस केक की आइसिंग तो हमारा कंप्लीट हो चुकी है और आइसिंग करने के बाद मैंने इसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख के सेट कर ली थी। और अब मैंने लिया हूँ चॉकलेट गनाश और इसी वाला गनाश की जो कंसिस्टेंसी रहेगा वो थिक वाला गनाश नहीं चाहिए, हम लोगों को बहुत ही पतला वाला गनाश की कंसिस्टेंसी चाहिए, नहीं तो जो डिज़ाइन हम लोग बनाने चाहती हूँ ना तो वो डिज़ाइन नहीं बनेगा। तो कुछ नहीं, बस चॉकलेट गनाश को हाथ पे लेके बस इधर मैंने छींटे की तरह दे रही हूँ। बस कुछ ही नहीं करना है आपको, चॉकलेट गनाश को एक उंगली में उठाना है, फिर इधर छींटा देना है आपको और बस खूब सुंदर सा खूबसूरत सा Cake Design बन के रेडी हो जाएगा। तो बहुत ही मतलब स्टैंडर्ड वाला लुक देती है और बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है, मतलब सिंपल में बहुत ही अट्रैक्टिव वाला। तो ये डिज़ाइन मैं आज पहली बार आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, तो ज़रूर कमेंट्स करके बताना ये डिज़ाइन आप लोगों को कैसा लगा। तो मैं तो पहली बार ट्राई कर रही हूँ, तो अगर आप लोग ट्राई कर चुके हो या फिर करोगे तो फिर वो भी मुझे कमेंट्स करके बताना। तो पूरे केक के ऊपर ये वाला डिज़ाइन देने के बाद मैंने पहले केक बोर्ड को, टर्न टेबल को, फिर आसपास जितने भी हमारा चॉकलेट गनाश गिरी थी उस उसको पहले क्लीन कर लिया। और क्लीन करने के बाद मैंने इधर लिया हूँ सबसे छोटा वाला स्टार नोज़ल और वाइट क्रीम मैंने पाइपिंग बैग में भर लिया। और केक की सबसे साइड में जो बॉर्डर में डिज़ाइन होता है उसी में मैंने इधर जो मतलब चैन जैसा डिज़ाइन होता है ना बॉर्डर में, तो उसी वाला डिज़ाइन बना लूँगी बहुत सिंपल में। और आज का डिज़ाइन बहुत ही सिंपल है, मतलब कुछ भी तामझाम नहीं है डिज़ाइन में, बहुत ही सिंपल ही है। तो साइड में थोड़ा इसलिए ये वाला डिज़ाइन मैंने कर दूँगी और ऊपर में थोड़ा चॉकलेट रख दूँगी। तो मेरे पास चॉकलेट की कुछ गार्निशिंग नहीं है, तो इसलिए मैंने क्या किया ना, चॉकलेट को थोड़ा ग्रेट कर लिया डार्क कंपाउंड चॉकलेट को, और उसको मैंने थोड़ा मतलब एक लाइन पे रख दूँगी कुछ चॉकलेट के टुकड़े को। तो बस देख ही सकते हो मैंने केक की एक साइड पे, अगर आप लोग चाहो तो ये नहीं भी डाल सकते हो और अगर चाहो तो आप लोग चॉकलेट गार्निशिंग करके दे सकते हो, लेकिन मेरे पास उतना टाइम भी नहीं थे और मेरे पास बनाना भी नहीं थे, तो इसलिए मैंने क्या किया, थोड़ा चॉकलेट को टुकड़े करके फिर डाल दिया।
फिर मैंने दो चेरी लगा दिया हूँ और इधर जिसके बर्थडे थे तो उसका नाम थे राज, तो ये वाला नाम लिख दूँगी। तो आज का डिज़ाइन यही थे, आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स करके बताना। तो thank you for watching my video.